दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जामुन ही नहीं, इसकी गुठली भी स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभकारी होती है। जामुन की गुठली के कई स्वास्थ्य लाभ होते हैं, जैसे डायबिटीज़ और हाई बीपी को नियंत्रित करती है, पाचन शक्ति बढ़ाती है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है, कब्ज से राहत दिलाती है, वज़न कम करने में मदद करती है। इसमें पाए जाने वाला कैल्शियम तथा एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व जोड़ों का दर्द, अकड़न, गठिया, आर्थराइटिस तथा सूजन को कम करता है। जामुन के बीज से बना पाउडर खाना काफ़ी फायदेमंद होता है। जामुन के बीज का उपयोग पेट से संबंधित कई समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, jamun ki guthli का सेवन करने से आप डायबिटीज़ को नियंत्रित कर सकते हैं। दरअसल जामुन की गुठली में एंटी डायबिटीज़ गुण पाए जाते हैं। टाइप 2 डायबिटीज़ के मरीजों के लिए इसकी गुठली से तैयार अर्क या फिर पाउडर का सेवन करने से काफ़ी लाभ होता है। अगर आप डायबिटीज़ में होने वाली परेशानियों से दूर रहना चाहते हैं तो jamun ki guthli का पाउडर बनाकर इसका सेवन ज़रूर करें। जामुन की गुठली का सेवन करने से वायरल इन्फेक्शन के खतरे से बचा जा सकता है। जामुन की गुठली में एंटी माइक्रोबियल गुण पाए जाते हैं तथा एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जो कि वायरल इन्फेक्शन को दूर करने में आपकी मदद करते हैं। जामुन की गुठली में कई कैंसर रोधी गुण मौजूद होते हैं, जिनका इस्तेमाल विशेष रूप से फेफड़ों के कैंसर का उपचार करने के लिए किया जाता है, एंटी कैंसर एजेंटों के रूप में किया जाता है। जामुन की गुठली में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं, जो शरीर में होने वाली सूजन और दर्द को दूर करने में मददगार होते हैं। खास तौर पर अगर आपको आर्थराइटिस यानी गठिया की समस्या है तो आप जामुन की गुठली का पाउडर बनाकर इसका सेवन ज़रूर करें। इससे आपको दर्द तथा सूजन में बहुत जल्दी आराम मिलेगा। जामुन की गुठली का सेवन करने से आप पीरियड्स में होने वाली परेशानियों जैसे कि अनियमित ब्लड फ्लो और दर्द को दूर कर सकते हैं। दरअसल इसकी गुठली में जिंक पाया जाता है, जो पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द में आराम दिलाता है। रोज़ाना एक चम्मच पाउडर लेने से मासिक धर्म में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। अगर आपको गैस्ट्रिक समस्या है, यानी कि आपके पेट में बार बार गैस बनती है जिसकी वजह से आप काफ़ी परेशान हैं, तो आपको जामुन की गुठली के पाउडर का सेवन ज़रूर करना चाहिए। इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। जामुन के फल ही नहीं तो जामुन के बीज में भी काफ़ी औषधीय तत्व पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर को स्वस्थ बनाए रखते हैं। जामुन के बीज में विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट, कैल्शियम और फ्लेवोनाइड जैसे कई गुण होते हैं, जो कि डायबिटीज़ और कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करके पाचन को दुरुस्त करने में मदद करते हैं। वज़न कम करने में भी बेहद मददगार साबित होते हैं। जामुन के बीज में जाम्बोलिन और जाम्बोसिन नामक यौगिक होते हैं, जो रक्त में शर्करा की दर को कम करते हैं, इंसुलिन के उत्पादन को बढ़ाते हैं। जामुन के बीज के पाउडर का सेवन करने से फास्टिंग शुगर में काफ़ी कमी आती है। टाइप 2 डायबिटीज़ के लिए तो ये काफ़ी अच्छा होता है।
ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में जामुन की गुठली मददगार होती है। एक रिसर्च के मुताबिक जामुन की गुठली में लेजिक एसिड होता है जो ब्लड प्रेशर को सुधारने में मदद करता है। अगर आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है तो आप जामुन की गुठली का पाउडर बनाएं और इसका नियमित सेवन करें। कब्ज़ से राहत दिलाने में भी जामुन की गुठली काफ़ी लाभकारी हो सकती है। दरअसल जामुन की गुठली में क्रूड फाइबर पाया जाता है जो कब्ज़ के रोगियों के लिए लाभकारी होता है। क्रूड फाइबर युक्त आहार का सेवन करने से मल त्यागने में आसानी होती है। ऐसे में आप कब्ज़ की शिकायत होने पर जामुन की गुठली का सेवन कर सकते हैं। अगर आपको कील मुहासे हो गए हैं तथा कील मुहासों के दाग आपके चेहरे पर पड़ गए हैं, त्वचा काफ़ी रूखी लगती है, बेजान सी लगती है, तो आपको क्या करना है, जामुन की ताज़ी गुठली को लेकर इसे अच्छे से घिस लेना है और इसकी एक पेस्ट बनाना है। इस पेस्ट में 1 चम्मच दूध और आधा चम्मच शहद डालकर इसका एक फेस पैक बना लेना है और इस फेस पैक को अपने चेहरे पर रात भर लगाकर रखना है। अगर आपको ताज़े जामुन के बीज ना मिले तो आप जामुन के बीज का पाउडर भी ले सकते हैं। अब इस फेस पैक को आपको अपने चेहरे पर रात के समय लगाकर रखना है। सुबह आपको इसे गुनगुने या फिर ठंडे पानी से धो लेना है। कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपके चेहरे पर कील मुहासों के दाग नहीं रहेंगे तथा कील मुहासे भी नहीं होंगे और आपकी त्वचा का रूखापन निकल जाएगा। आपका चेहरा बेदाग तथा निखरा नजर आएगा। हमारे दांत और मसूड़ों के अच्छे स्वास्थ्य के लिए भी जामुन बहुत ही असरदार होते हैं। जामुन के बीज में कैल्शियम होता है। इसके सेवन से तथा इसके मंजन करने से दांत और मसूड़े मजबूत बनते हैं। आपको क्या करना है, जामुन के बीज अच्छे से धोकर सुखा लेना है और इसका एक फ़ाइन पाउडर बनाना है। इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक डालकर इस पाउडर से आपको मंजन करना है अपने दांतों पर और मसूड़ों पर। कुछ दिनों तक इस मंजन से मंजन करने पर आपके दांत और मसूड़े काफ़ी मजबूत बनेंगे और दांतों से संबंधित कोई भी समस्या आपको नहीं रहेगी। दोस्तों, अभी मैं आपको जामुन के बीज का एक अद्भुत प्रयोग बताने जा रही हूँ। शायद यह आपको नहीं पता होगा। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और वो बिस्तर गीला करते हैं, अगर आप उनकी ये आदत छुड़ाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, जामुन के बीज लेकर अच्छे से धो ले और इन्हें पीस ले। आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच शाम को दिन में 2 बार आपको पानी के साथ बच्चों को दे देना है। एक सप्ताह तक इस तरह से देने से बच्चों की बिस्तर गीला करने की जो आदत है उसमें काफ़ी लाभ मिलेगा। डायबिटीज़ को कम करने के लिए आपको क्या करना है, जामुन के बीज का पाउडर ले लेना है। सुबह एक गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच पाउडर डालें।
इसे अच्छे से मिला लें। चाहे तो आप इसे ऐसे भी पी सकते हैं या फिर 10 मिनट इसे ऐसे ही छोड़ दें और इसके बाद इसे छानकर सुबह खाली पेट पिए। इस तरह से कुछ दिनों तक सेवन करने से आपको डायबिटीज़ में काफ़ी आराम मिलेगा। चलिए अब जानते हैं कि जामुन के बीज का पाउडर हमें कैसे बनाना है। जामुन के बीज को अच्छे से रगड़ कर धो लें। इसके बाद आप इसे 1 से 2 घंटे के लिए धूप में या फिर पंखे के नीचे रख दें। 1 से 2 घंटों के बाद आप इनके छिलके हटाकर इन्हें दरदरा पीस लें या फिर छिलकों के साथ भी दरदरा पीस सकते हैं। अब इसे एक थाली में पतला पतला फैला दें ताकि ये जल्दी से ड्राई हो जाए। 1 से 2 दिनों में ये अच्छे से ड्राई हो जाता है। अब इसे आप मिक्सर में पीस कर अच्छे से फाइन पाउडर बना लें और चाहे तो छान कर भी रख सकते हैं। अभी हमारा जामुन का पाउडर बनकर तैयार है। आप इसे किसी भी एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके पूरे 1 साल तक इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए जानते हैं जामुन के बीज से बने पाउडर का सेवन आपको कैसे करना है। रोज़ाना 1 चम्मच सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ आपको इस पाउडर को ले लेना है, जिससे कि आपको डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, आर्थराइटिस और अन्य कई बीमारियों से भी छुटकारा मिलेगा। दोस्तों, jamun ki guthli यानी कि बीज के इतने सारे स्वास्थ्य लाभ जानने के बाद अभी आप कभी भी जामुन की गुठलियों को नहीं फेंकेंगे, जैसे कि हम आम तौर पर करते हैं, जामुन खाकर गुठलियों को फेंक देते हैं, लेकिन अब आप इन्हें ज़रूर संभाल कर रखेंगे। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस यूज़फुल जानकारी से लाभ मिल सके। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।